हलो स्टूडेंट्स हाव आर यू यह थर्ड लेसन है कलास सिक्स्त का नेच्रल फाइबर टू फैबरिक कि जो नेच्रल फाइबर होते हैं उनसे फैबरिक बनाना कपड़े बनाना सबसे पहले हम इंट्रोडेक्शन के बारे में सुरू करते हैं देर आर थ्री बैसिक नेसेस्टिज ओफ यूमन बिंग्स फूड शेल्टर एंडे कलोथिंग जो यूमन बिंग्स हैं उनकी तीन आधार बूत क्या होती हैं आप सकता हैं होती हैं कौन कौन सी एक तो भोजन खाना सेल्टर मतलब रहने के लिए जगए और कलोथिंग पैने के लिए कपड़े इस प्रकार जो कलोथिंग हैं कपड़े हैं वो हमारी आधार बूत क्या है आप सकता है कि हम विविर्ण परकार की क्या करते हैं कपड़े पैनते हैं जैसे साइट है पैंट है स्कर्ट है स्वेटर है साडी है शोल है एट सेक्टर कि जब हम मार्केट जाते हैं कपड़े खरीदने के लिए तो हमें कपड़ों की बहुत मतलब लाड़ विर्टी देखते हैं आलसो एलार्ज विर्टी ओफ क्लोथ आर अविलेबल इन आवर हॉम्स सच एज बैड सीट्स करटेंज टाविल्स शॉल एट सेक्टर डू यू नो वट आर दीज क्लोथ मैड ओफ किसी परकार हम अमारे गर में भी जो कपड़ों की जो वराइटी है वो देखते हैं जिसे बैड सीट हैं टाविल्स हैं सॉल हैं तक्ये वगरे हैं Do you know what are these clothes made of क्या आप जानते हैं कि यह जो कपड़े होते हैं वो किस से बने होते हैं क्या आप बता सकते हैं All these clothes are made up of different type of fabrics कि जितने भी यह बबब बाते हैं यह विबिन परकार के फैबरिक से बने होते हैं from where these fabrics come और इस परकार यह जो fabrics हैं यह कहां से आते हैं फैबरिक कहां से मिलता है all these clothes are made up of different type of fabrics कि जितने भी कपड़े हैं यह विबिन बाम के जो fabrics हैं उनसे बनते हैं फैब्रिक्स आर made by weaving or knitting fibers or yarn made of a fiber कि जो फैब्रिक्स हैं इनको weaving के दवारा या फिर knitting के दवारा fiber को knit करके या फिर फैबर से दागा बना करके ये फैब्रिक्स से बनाए जाते हैं fiber is a thin thread like strand from which cloth is a made in this chapter in this chapter we will learn about different type of fibers and processing of fabric from fibers कि जो fiber होता है वो क्या होता है पतला thread like मतलब strand होता है एक धागे नुमा structure होती है और इस chapter में हम we will learn about different type of fibers कि हम अलग लग परकार के जो fibers हैं उनके बारे में हम पढ़ेंगे and processing of fabric from fibers और किस परकार से जो fiber हैं उनसे fabric के बनाए जाते हैं कपड़े बनाए जाते हैं activity first visit a tailoring shop nearby your house collect cutting of fabric left over after stitching touch and feel each and every piece of cloth label the cloth with cotton silk wool and mix on the pieces of cloth for this tag the help of a a tailor when you look at any cloth it seems a continuous piece now pull a single thread from any piece of cloth what these fibers are sorry or cloth made of let us find out answer to these questions आपको क्या करना है आपको एक टेलर की शोप पर जाना है और वहां से जो कपड़ों की जो कटिंग होती है जो बच जाती है कपड़े सिलने के बाद में उनको क्या करना है इकठा करना है और फिर उनको क्या करना है टच करना है टॉच करके फील करना है कि यह जो प्रतेग जो कपड़ा है वो मतलब किस से बना हुआ है और उसको क्या करना है उस कपड़े को मतलब लेबल करना है कि यह कोटन का बना हुआ है या सिल्क का बना हुआ है या वूल से बना हुआ है या फिर मिक्स है ओके वैन यू लुक एट ए अपड़े को देखते हो तो यह टुकुडा पीस आपको दिखाई देता है नाउप पुल ए सिंगल थ्रेड़े फ्रोम एनी पीस और क्लोथ वट इस फाइबर्स और क्लोथ मेड ओफ जब हम इसको एक दागे को बाहर खिंचते हैं तब हम पता करते हैं कि भी यह जो फाइबर् स्अक्डिये क्या है टेक आउट यैन फ्रॉम एटीज और पीस आपको टंट इबरिक है प्यूत के टुकुड़े से अपने को क्या करना है कि यहर्ण लेना है एक कहाँ लेना है प्लेश दी पीस औपर utter ओन Sydney टेबल और फिर उस टुकडे को क्या करना है place the piece of paper on the table table पर रखना है now place one end of the yarn with your thumb एक साइड से आपको क्या करना है thumb से उसको दबाना है scratch the other end of the yarn along with its length with your nail और फिर दूसरी साइड से आपको क्या करना है उस yarn को लंबाई में आपके nails से क्या करना है उसको scratch करना है what will you observe आप क्या observe करते हो the piece of cotton yarn split into thin strand of cotton कि जो cotton का जो टुकड़ा होता है cotton yarn का जो टुकड़ा होता है वो किसमें टूट जाता है बतले बतले strand में टूट जाता है thus on the basis of above activity we can conclude that fabric of cotton yarns are made of still thinner strand of a cotton कि इस प्रकार हम conclude करते हैं कि जो cotton के जो कपड़े होते हैं वो मतलब cotton strand के बने होते हैं अब हम यह पता करेंगे कि यह जो फाइबर से बने होते हैं now let us find out from where these fibers comes अब हम यह पता करेंगे कि यह जो fibers होते हैं यह कहां से प्राप्त होते हैं आज के लिए हम इतना ही पढ़ेंगे बाकि हम classification of fibers नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे तब तक के लिए thank you and have a nice day